हालो वेलकुल प्रेंट्स टैली प्राइम की एक खास फीचर के बारे में बात करेंगे और वो फीचर क्या है यह आपको बताता हूँ देखिए अगर आप टैली प्राइम यूज कर रहे हैं और डेटव आफ टैली पर हैं तो आपको अगर रिपोर्ट्स देखनी है जो भी सब्सक्राइब इसके बाद हमें क्या करना है इसके वाद हमें यहां पर अगर माल लीजिये आपको इसंट्री नहीं है ठिक है तो आप ने इस पर क्लिक किया और इस प्रदवल क्लिक करेंगे तो भी ये ओपन हो जाएगा यह एंटर कर करना है इसी entry पर रहते हुए इसी entry पर रहते हुए control के साथ R press कर देना है तो जैसे ही press करेंगे तो वो entry अब गाइब हो गई हो गई ठीक है अब माल लीजिए इस वाले entry को देखना है यह credit note तो यहाँ पर आते हैं और enter press करते हैं आप देखेंगे कि एंट्री इस तरीके से हुई है आपने ये देख लिया आप इसके बाद इसको हटाना चाहते हैं यानकि डिलीट नहीं करना चाहते हैं लेकिन ये देखे ना हम इसको बिल्कुल भी नहीं हटाना चाहते हैं हम ये चाहते हैं कि ये देखे ना ठीक ह तो इसके लिए हम क्या करते हैं यहां से पहले बाहर आ जाते हैं यह बाहर आ गया अब यही वो entry है एक माई में हुई है ठीक है credit note दिख रहा है आपको आप control के साथ R प्रेस कर दीजे तो वो entry हट गई ठीक है अब माल लेजे कि इन ही entries को दुबारा से वापिस यहां पे लेखे आ रहा है और delete तो ही नहीं है यह तो वापिस लेखे आने के लिए आप control के साथ U प्रेस कर दीजे एक बार प्रेस कर दिया यह गोरो डी वाली entry वापिस आ गई ठीक है अगर कोई और भी entries गई हुई है जैसे यहां पर देख सकते हैं उपर एक और entry हमारी वापिस आगे जो हमने purchase वाला पहले height किया था ठीक है तो यह बहुत easy है I hope की बात समझ में आ गई होगी thank you for watching this video